फर्रुखाबाद की होली अपने आप में अनोखी है। अनोखी इसलिए कि यहाँ की होली सभी धर्मों में समान रूप से खेली जाती है। गंगा जमुनी संस्कृति का साक्षात प्रमाण है होली, जो आज तक जीवित है। वैसे होली प्राचीन काल से मनाई जाती रही है। मुगल शासकों ने इसे दरबारों में आयोजित कर मनाया। अकबर के दरबार में एक दूसरे पर गुलाल लगा होली खेली जाती। शाहजहां के समय होली ईद-ए-गुलाबी या आव-ए-पाशी के रूप में मनाई गई। बहादुर शाह जफर का होली फाग क्यों मोए मारी, रंग की पिचकारी, देखो कुंवरजी मैं दूंगी गारी, आज भी गाई जाती है। फर्रुखाबाद में बंगश नवाबों ने इसे दरबारों व बाहर मेले आयोजित कर मनाने की पहल शुरू की। सन 1830 में नवाब खादिम हुसैन शौकत जंग ने चैत बदी और फाग आठ दिन घर घर जाकर मिला भैटी करने की शुरुआत की। यहीं से फर्रुखाबाद में लोग देर दोपहर होली खेलते व शाम बाजारों में मिलने मिलाने निकल पड़ते। ये सामूहिक होली मिलन का एक नायाब तरीका था जिसमें जाति धर्म का परहेज नहीं होता था। ब्रिटिश इतिहासकारों और दोनों समुदायों के कट्टरपंथियों को हिंदू मुस्लिम एकता कभी पसंद नहीं आई। इन इतिहासकारों ने इतिहास के वृतांतों को तोड़ मरोड़ कर पेश किया और हिंदुओं और मुसलमानों के बीच खाई पैदा करने की कोशिश की। होली के त्योहार पर मुस्लिम शासकों का उदार दृष्टिकोण ही नहीं, बल्कि उर्दू भाषा भी इस त्योहार से काफी प्रभावित थी। यही कारण है कि अन्य त्योहारों की अपेक्षा होली पर उर्दू भाषा में बहुत कुछ लिखा गया। इसे हम हिंदू मुस्लिम एकता का प्रतीक भी कह सकते हैं। त्रिपोलिया चौक से लाल सराय तक नए रंग बिरंगे परिधान पहन पूरा शहर एक दूसरे से गले मिलता। नवाब शौकत जंग अपने दो पूरे हुजूम के साथ हाथी पर सवार होकर निकलते। शहरवासी व दुकानदार उन पर अर्क गुलाब व फूलों की बारिश करते। नवाब बाजार में दुकानों पर सबके सलाम कबूल करता। मैंने अलीगढ़, बिलग्राम व फर्रुखाबाद में होली की रंगारंग मौज मस्ती देखी है। जाति धर्म से परे हट एक दूसरे को गले लगाते देखा है। अपने गिले शिकवे भूला हाथ मिलाते देखा है। होली का उद्देश्य ही यही है। खुले दिल से मन में एक दूसरे के प्रति गुस्सा, नफरत बाहर निकाल फेंकना देखा। अपने सभी मित्रों को होली के पावन पर्व पर शुभकामनाएं।